श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नई कथा लेके आया हूँ। आज की जो कथा है वो है श्री नरसी मेहता जी की, जो भक्तमाल की एक कथा है। इससे पहले नरसी मेहता के पिता के श्राद्ध की कथा मैं बना चुका हूँ, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। श्री नरसी मेहता भगवान श्री कृष्ण के परम अनन्य भक्त हुए हैं। इनकी कथा भक्तमाल में भी है और लोक कथाएं भी हैं। गुजरात की लोक कथा, राजस्थान की, हरियाणा की, उत्तर प्रदेश की, तो उन्हीं पे आधारित एक भक्तमाल की कथा का प्रसंग मैं आपके सामने लाया हूं, जो भक्तमाल में बताया है। नरसी मेहता ऐसे प्रसिद्ध भक्त थे जिन्होंने गुजरात प्रांत को पवित्र कर दिया। भक्त नरसी गुजरात में जूनागढ़ में रहते थे। जब ये केवल 5 साल के थे तब माता पिता का देहांत हो गया। घर में भाई वंशीधर और एक भाभी थी, और इनकी भाभी बड़ी ही क्रोधी स्वभाव की थी, बड़ा गुस्सा करती थी। एक बार नरसी जी बाहर से आए, घर में आने के बाद कहा कि भाभी मुझे प्यास लगी है, पानी दे दो। उन्हें बड़ा गुस्सा आया और एकदम मन ही मन जल भुन गई। कहती है कि तुम बड़ी कमाई करके आए हो ना, तुम्हें पानी पिलाए बिना कैसे काम बनेगा। ऐसा ताना मारा और फिर कहती है जाओ अपने आप पानी पियो। जब भाभी ने ऐसी बात बोली तो नरसी मेहता को लग गई और सोचा इज्जत नहीं है घर में। बिना कुछ बोले, बिना कोई जवाब दिए घर से निकल गए और जंगल में पहुंचे। जंगल में भगवान भोलेनाथ का एक मंदिर, उस मंदिर में गए, वहां पड़े रहे। मानो अपना सारा दुख भगवान शिव को अर्पित कर दिया। वहीं पड़े पड़े शिव का ध्यान करते, उन्हीं के बारे में सोचते, बिना कुछ खाए पिए भगवान शिव के मंदिर में पड़े हुए 7 दिन बीत गए। भगवान शिव ने कहा, अब देखिए भगवान भोलेनाथ सोचते हैं कि यदि कोई आदमी किसी गरीब के घर जाकर भी पड़ जाए तो वो गरीब भी उसकी खबर लेता है, दुख दर्द पूछता है। तो मैं तो देवाधिदेव महादेव हूं, मेरा तो परम कर्तव्य है कि शरणागत में आए हुए भक्त के बारे में पूछना, जानना। मुझे इनके पास जाना चाहिए और मुझे इनकी खबर लेनी चाहिए। भगवान शिव ने ऐसा सोचा और अपनी कृपा की कुछ ऐसा इंतजाम कर दिया कि नरसी तक खाना पीना पहुंचा दिया।
अब नरसी ने खाना खाया, तृप्ति हुई, पानी पिया। इसके बाद तो भगवान भोलेनाथ साक्षात प्रकट हो गए, दर्शन दे रहे हैं आज, और कहते हैं कि वत्स बेटा, वर मांग लो, कुछ मांगो, मैं तुम्हें देने आया हूं। तुम इतने दिन भूखे प्यासे मेरे मंदिर पर पड़े रहे और किसी ने तुम्हारी सुध नहीं ली। मैं तुम्हारी भक्ति से बड़ा प्रसन्न हुआ हूं, मांगो जो तुम्हें मांगना हो। अब देखिए भक्त कितना भोला होता है। श्री नरसी जी कहते हैं कि भोलेनाथ, मुझे तो वर मांगना आता ही नहीं, मैं नहीं जानता कि वर कैसे मांगा जाता है, लेकिन आप देने के लिए कह रहे हैं तो आप अपनी ओर से सोच समझकर मुझे वो चीज दे दें जो आपको सबसे प्यारी है। जब भोलेनाथ ने ये बात सुनी तो सोच विचार में पड़ गए, अरे ये आज भक्त नरसी ने क्या मांग लिया? जो मुझे प्यारी वस्तु है, जो मुझे प्रिय है, उसका रहस्य तो मैं अपनी प्राण प्रिया श्री पार्वती जी से कहने में भी डरता हूं, और वेद नेति नेति कहकर उसका वर्णन करते हैं। अब तो भगवान भोलेनाथ बड़े फंसे, सोचते हैं अगर मैं अपनी प्रिय वस्तु नहीं देता तो मेरा वर मांगो ये बोलना झूठा पड़ जाएगा। बड़ा विचार कर रहे हैं भोलेनाथ, लेकिन वर देने का वचन दे दिया है। अब भगवान भोलेनाथ से रहा नहीं गया कि जब कोई प्रिय की बात करता है तो बिना बोले रहा नहीं जाता, या तो मौन होकर उसकी याद में आंसू आने लग जाते हैं या उसके बारे में हम कहने लग जाते हैं। तो आपको मैं बताऊं, भगवान भोलेनाथ ने श्री नरसी मेहता को श्री कृष्ण प्रेम प्रदान किया है। आज नरसी जी को भगवान कृष्ण का प्यार दे दिया है और नरसी मेहता को कृष्ण प्रेम मिलने के बाद एकदम बावरे से हो गए, नाच रहे हैं, झूम रहे हैं, गा रहे हैं कि वाह हे हरि, हे भोलेनाथ, तूने मुझे कृष्ण प्रेम दे दिया। आपसे बड़ा दानी कौन हो सकता है? क्योंकि जिसे कृष्ण प्रेम मिल जाए उसे और किसी चीज की जरूरत नहीं होती। जिसे कृष्ण प्रेम नहीं मिला वो ही भटकता रहता है, कभी इधर कभी उधर, कभी शांति नहीं मिलती। शांति मिलती है तो कृष्ण प्रेम से। तो भगवान भोलेनाथ ने नरसी मेहता को कृष्ण जी का प्रेम प्रदान किया है। इसके बाद भगवान भोलेनाथ ने नरसी मेहता को एक बड़ी सुंदर सखी बनाया है और खुद भी बड़ी प्यारी त्रिलोचना सखी बनकर नरसी के साथ साथ नित्य वृंदावन धाम में आए हैं। और यहाँ पर भगवान भोलेनाथ ने राधा और कृष्ण का सुंदर दिव्य दर्शन नरसी जी को कराया है। आज साक्षात राधा कृष्ण महादेव इन सब का दर्शन करने के बाद नरसी प्रेम मगन होकर रोए जा रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं। इसके आगे की कथा मैं आपको अगले वीडियो में सुनाऊंगा कि कैसे नरसी ने राधा और कृष्ण के साक्षात रूप का दर्शन किया है। राधा कृष्ण क्या कर रहे हैं और नरसी कैसे आंखों से उस छवि को पी रहे हैं। अब एक बात कहूं, ये बात मुरारी बापू से मैंने सुनी और बड़ी पक्की बात है। आप किसी भी धर्म के हों, जाति के हों, आपके इष्ट कोई भी हों, लेकिन शिव भक्ति देने वाले हैं, बड़ी जल्दी भक्ति प्रदान करते हैं। तो कृष्ण की भक्ति भले ही आप करें, लेकिन जब भी समय मिले शिव जी का दर्शन करने जरूर जाओ, क्योंकि भगवान भोलेनाथ जितनी जल्दी खुश होते हैं उतनी जल्दी कोई भी नहीं होता। देवों के देव महादेव हैं और जितना प्रेम कृष्ण से भोलेनाथ करते हैं उतना कोई नहीं करता। तो आज की कथा को यहीं विराम। अगली कथा में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे Narsi Bhagat ने राधा और कृष्ण के दिव्य प्रेम को पाया है। आज की कथा को यहीं विराम। आपको मेरा प्रणाम। जय श्री राम, जय जय श्री राधे।